कि वह तर्दा अनट्स ट्रॉक्टिर्स कोल्ड है जेट सेड कॉमन एंसेस्ट्री यानि वो एन्ट्री को हम क्या क्याते हैं जो कि कॉमन एंसेस्ट्री को सेड करते हैं option A है analogous structure, option B है homologous structure, option C है evolutionary structure, option D है vestigial structures तो इसका जो सही उत्तर है question number 28 का वो है option B homologous organs, homologous structures जो है वो common ancestry को share करते हैं और या anatomical structures होते हैं एक homologous structure होते हैं जो की common ancestry को share करते हैं यानि जिन animals, जिन दो animals के इंदर homologous organs पाया जाते हैं उनके जो ancestors है वो एक time पर common ही थे, एक ही ancestor उनके थे जो analogous structure होते हैं वो common ancestry को share represent नहीं करते हैं यानि जो analogous structures होते हैं उनका function तो same होता, उनका काम तो एक ही होते हैं लेकिन वो originate यानि वो बने और उनका जो structure है वो different होता है यानि अलग होता है इसलिए उनके जो ancestors होते हैं वो एक नहीं होते हैं option C, ही है एजिए evolutionary structures होते हैं वो वो इस्टुक्चर होता हैं जो कि OWLUSA engineer की study करने में help करते हैं जैसे कि जो ... जो mammals होते हैं कई emphasizing植 Tigers structural structure का तो για एक अच्छा example होता है अप्सेंट है वेस्टीजियल इस्ट्रक्चर्स वो होते हैं जो की present time जो organism है उसके किसी काम के नहीं होते हैं लेकिन past में यानि history में यानि जो इतियास में कभी उनके जो ancestors हैं उनके अंदर वो बहुत काम के organs थे जैसे humans में जो है vermiform appendix होता है या पिन्ना होता है इसके साथ साथ जो कॉकिक्स यानि जिसे हम टेल बून कहते हैं वो यह सारे structures होते हैं यह vestigial structures होते हैं जिनका आज के time में हमारे लिए कोई काम नहीं है लेकिन जो हमारे पूर्वस थे उनमें यह बहुत काम के थे तो question number 28 है उसका सही उतर है option B homologous structures जो होते हैं वो common ancestry को रिप्रेजेंट करते हैं